मैं सुचित्रा सिंह, प्राध्यापक वाणिज्य, Sajhedari ka Punargathan श्रृंखला के अंतर्गत साझेदार की सेवानिवृत्ति या मृत्यु के समय लेखांकन व्यवहार पर आपसे चर्चा कर चुकी हूँ। आज मैं सिर्फ साझेदार की मृत्यु की स्थिति में क्या लेखांकन व्यवहार किया जाएगा उस पर चर्चा करूँगी। साझेदार की मृत्यु की स्थिति में लेखांकन व्यवहार बिल्कुल उसी तरह से किया जाएगा जैसा कि हम साझेदार की सेवानिवृत्ति पर करते हैं। बस यहाँ पर अंतर ये है कि जब साझेदार सेवानिवृत्त होता है तो उसकी देय राशि उसको तुरंत भुगतान कर दी जाती है या उसके ऋण खाते में डाल दी जाती है। लेकिन यहाँ पर मृत साझेदार की जो देय राशि होगी हम उसको नहीं दे सकते, इसलिए हम उसका, उसकी जो देय राशि है उसका जो दावा बनता है उसके पूंजी खाते पर, उसको हम उसके उत्तराधिकारी के खाते में हस्तांतरित करेंगे। यानी यहाँ पर बजाय साझेदार के ऋण खाते के उत्तराधिकारी का खाता खुल जाएगा, राशि वहाँ हस्तांतरित कर दी जाएगी। सामान्यतः जो सेवानिवृत्ति होती है वो लेखांकन वर्ष के अंत में होती है, सामान्यतः हम प्रश्न में यही करते हैं, जबकि साझेदार की मृत्यु किसी भी समय हो सकती है। यानी साझेदार की मृत्यु के समय हमें एक अन्य लेखांकन, एक और गणना करनी होगी कि जब किसी साझेदार की मृत्यु होगी तो उसके जो भी दिया जाएगा दावे में, जो भी लाभ या हानि है उसका भाग दिया जाएगा, पूंजी पर ब्याज दिया जाएगा, उसकी जमा पूंजी खाते का जमा शेष दिया जाएगा, ख्याति का व्यवहार किया जाएगा। यानी सब कुछ व्यवहार बिल्कुल उसी तरह से होंगे जैसे हम साझेदार के सेवानिवृत्ति पर कर रहे थे। बस यहाँ पर साझेदार की मृत्यु के समय और पुरानी तुलन पत्र की जो अंतिम तिथि है उसके मृत्यु तक का हमें लाभ व हानि का, आ, गणना करनी पड़ेगी, उसका भाव, उसका भाग निकालना पड़ेगा, इसलिए हमें समायोजन करना होगा। क्या करेंगे? अंतिम तुलन पत्र से साझेदार की मृत्यु की तिथि तक ये जो अवधि है, इस अवधि में जो भी फर्म ने लाभ या हानि कमाए हैं उसका उत्तराधिकारी कहता है कि वर्तमान वर्ष में इस अंतराल के दौरान जो भी लाभ या हानि हुई है उस पर भी मृतक साझेदार का हक बनता है, इसलिए उसकी भी गणना करके उसका दावा, अ, बताया जाए। तो इस परिस्थिति में जब मृत साझेदार में मृत साझेदार के लाभ का भाग निकालेंगे तो हम लाभ की गणना दो तरह से करेंगे।
पहला है पिछले वर्ष के लाभ या पिछले वर्ष के औसत लाभों के आधार पर। यहाँ जब हम गणना करेंगे तो हम अंतराल में जो लाभ हुआ है उसकी या अंतराल में जो हानि हुआ है उसकी गणना करेंगे। और यहाँ गणना करने के लिए तुलन पत्रिका के अंतिम तिथि से लेकर जिस तिथि पर साझेदार की मृत्यु हुई है उस अंतराल तक हमें लाभ की गणना करनी है। और क्योंकि लाभ की गणना हम वर्ष के मध्य में कर रहे हैं, जबकि सामान्यतः हम लाभ की गणना वर्ष के अंत में करते हैं, तो इस परिस्थिति में जैसा कि बताया गया होगा साझेदारी विलेख में कि हम किस विधि से करेंगे, तो पहली विधि है हमारी पिछले वर्ष के लाभ या फिर पिछले वर्षों के औसत लाभ के आधार पर, यानी पिछले वर्ष के लाभ जितने हुए हैं उसके आधार पर हम वर्तमान वर्ष के लाभ की गणना कर लेंगे या फिर पिछले वर्ष के औसत लाभों के आधार पर हम वर्तमान लाभ, वर्तमान वर्ष में होने वाले लाभों की गणना कर लेंगे और उसे अंतराल से गुणा कर देंगे। क्यों? अगर मान लें कि मृत्यु तीन महीने बाद हुई है तो हम पिछले वर्ष के जो लाभ हैं उसका अनुमान लगा रहे हैं और वही हम मान रहे हैं कि वर्तमान वर्ष में होगा, लेकिन ये तो वर्तमान वर्ष का पूरे वर्ष का लाभ हो गया, जबकि हमें चाहिए सिर्फ तीन महीने का, क्योंकि मृत्यु तीन महीने के बाद हुई है, या छः महीने का या पाँच महीने का या चार महीने का, जैसा कि प्रश्न होगा उसके अनुसार। तो पिछले वर्ष के लाभ को हम वर्तमान वर्ष के लाभ मानते हुए उसकी अंतराल के भाग की गणना करेंगे और उसके लिए हम अंतराल के जो माह हैं बटे में बारह, ऐसे हम अंतराल के लाभ की गणना करेंगे। मैं अभी एक प्रश्न के द्वारा आपको इसको समझाऊंगी। अब ये तो आ गई अंतराल जो उसका लाभ था। अब यहाँ पर मृतक साझेदार का क्या भाग होगा, तो जो अंतराल का लाभ आया है उसको साझेदार के भाग से गुणा कर दे तो हमें मालूम पड़ जाएगा कि मृतक साझेदार का उस अंतराल में जो भी लाभ हुआ था उसमें कितना भाग बनता है। दूसरी विधि के अनुसार लाभ की गणना विक्रय के आधार पर की जाएगी। यहाँ पर तुलन पत्रिका की अंतिम तिथि से लेकर साझेदार की मृत्यु तक के अंतराल की गणना करने के लिए जो लाभ पिछले वर्ष हुए हैं और वो पिछले वर्ष के विक्रय पर हुए हैं, तो हमारे पास एक अनुपात आ जाएगा, पिछले वर्ष का लाभ बटे में पिछले वर्ष का विक्रय, उसको गुणा कर देंगे। ये जो अंतराल हमने भी गणना की थी इसमें कितना विक्रय हुआ है, तो ऐसा करने पर हमें उस अंतराल के लाभ की राशि मालूम पड़ जाएगी। अभी फिर हम इसे एक प्रश्न के द्वारा समझेंगे। अब ये जो लाभ आया है ये तो अंतराल का लाभ है, लेकिन हमें तो निकालना है साझेदार का लाभ। तो मृतक साझेदार के लाभ का भाग निकालने के लिए अंतराल के लाभ में उसका भाग, जो भी उसका हिस्सा होगा उसकी गणना करेंगे। व्यवहार क्या होगा, लेखांकन व्यवहार।
यदि साझेदार को लाभ में हिस्सा मिला है तो हमारी प्रविष्टि होगी लाभ व हानि उचंती खाता। देखिए यहाँ पर हमने लाभ या हानि खाता नहीं लिखा, लाभ हानि खाता नहीं लिखा, यहाँ हमने एक शब्द का प्रयोग किया है उचंती खाता, क्योंकि लाभ और हानि खाता वर्ष के अंत में बनाया जाता है, जबकि साझेदार की मृत्यु अगर वर्ष के मध्य में हो रही है तो हम लाभ और हानि उचंती खाता बनाएंगे, क्योंकि ये पक्का नहीं है कि इस वर्ष हमें लाभ ही होंगे या हानि होंगे। ये तो हम पिछले वर्ष के अनुमान के आधार पर इस वर्ष की लाभ या हानि सिर्फ अनुमान लगा रहे हैं। तो फिलहाल हम इसे अपनी हानि मानते हुए इसको हम लाभ या हानि उचंती खाता नाम करेंगे और साझेदार के पूंजी खाते से क्रेडिट कर देंगे। और ये लाभ या हानि उचंती खाता अगर नाम हुआ है तो तुलन पत्रिका में हम इसे संपत्ति पक्ष की तरफ दिखाएंगे। इसी के विपरीत यदि मृतक साझेदार को हानि में हिस्सा मिल रहा है तो इसकी प्रविष्टि बिल्कुल उल्टी हो जाएगी, यानी मृतक साझेदार के पूंजी खाते से नाम, पूंजी खाता नाम और लाभ व हानि उचंती खाते से। और इस स्थिति में लाभ व हानि उचंती खाते को हम तुलन पत्रिका में दायित्व पक्ष की ओर दिखाएंगे। अब मैं आपको इसी पर, आ, बात को एक सवाल के माध्यम से समझाती हूँ। पहली परिस्थिति हम फिर से देखते हैं अपनी स्क्रीन पर कि अगर हम लाभ का गणना पिछले वर्ष के लाभों के अनुसार कर रहे हैं, मान लेते हैं पिछले वर्ष पिछले वर्ष के लाभ हैं या पिछले वर्ष के लाभ माने, ये प्रश्न के अनुसार होगा, या पिछले वर्ष के औसत लाभ। हम मान लेते हैं ये आ रहे हैं हमारे पास नब्बे हज़ार और ए बी सी तीन साझेदार हैं, तीन अनुपात दो अनुपात एक में है। बी की मृत्यु हो रही है। बी की मृत्यु के समय हमें वर्तमान वर्ष में उसका कितना लाभ या हानि होगा इसकी गणना करनी है, और हम मान रहे हैं, हम कर रहे हैं पिछले वर्ष के लाभ के आधार पर, यानी पिछले वर्ष अगर लाभ नब्बे हज़ार रुपये हुआ है तो हमारा अनुमान है कि इस वर्ष भी, और उसकी मृत्यु हो रही है मान लेते हैं तीन माह के बाद, तो हमारा जो ये पिछले वर्ष का लाभ है यही अनुमानित लाभ हमारे वर्तमान वर्ष का होगा, लेकिन ये तो पूरे वर्ष का होगा। हमें सिर्फ उस अंतराल का निकालना है जिस अंतराल में साझेदार की मृत्यु हो रही है। तो नब्बे हज़ार को हम तीन माह में परिवर्तित करेंगे तो अंतराल का लाभ आ जाएगा नब्बे हज़ार जो हमने अनुमानित किया है पिछले वर्ष के आधार पर, और तीन महीने में मृत्यु हो रही है तो तीन महीने तक का हमें लाभ निकालना है। यहाँ हमने नब्बे हज़ार गुणा तीन बटा बारह किया तो ये आया बाईस हज़ार पाँच सौ। ये फर्म का लाभ है, अनुमानित लाभ है पिछले। अब यहाँ पर हम बी का हिस्सा निकालेंगे, बी का भाग कितना होगा? बाईस हज़ार पाँच सौ पूरे वर्ष का हम मान रहे हैं लाभ। अब यहाँ पर बी का हिस्सा है दो बटा छः, सात हज़ार पाँच सौ। बाईस हज़ार पाँच सौ में से ये पूरे वर्ष का था, तीन महीने का ये निकला, इसमें बी का भाग बाईस हज़ार पाँच सौ को हमने दो बटा छः बी का हिस्सा निकाला तो आ गया सात हज़ार पाँच सौ। अब ये सात हज़ार पाँच सौ रुपये उससे तीन महीने के बाद ही लाभ के रूप में उसके उत्तराधिकारी को दिए जाएंगे, यानी कि जिस साझेदार की मृत्यु हो रही है उसके खाते में हस्तांतरित किए जाएंगे। अब इसका हस्तांतरण करने के लिए लेखांकन व्यवहार होगा। सात हज़ार पाँच सौ रुपये हम उसके पूंजी खाते में देंगे, तो लाभ व हानि उचंती खाता नाम और यहाँ बी के पूंजी खाते से, यानी बी के पूंजी खाते में हम हस्तांतरित कर देंगे सात हज़ार पाँच सौ रुपये। ये हमारा हुआ पहली विधि के अनुसार। दूसरी विधि के अनुसार जैसा कि कहा गया है विक्रय के आधार पर, अब अगर हम मान लें पिछले वर्ष विक्रय के आधार पर अगर हम अंतराल के लाभ की गणना कर रहे हैं तो पिछले वर्ष हम मान लेते हैं लाभ हुआ था नब्बे हज़ार और पिछले वर्ष हमारी विक्रय हुआ था तीन लाख। तुलन पत्रिका की अंतिम तिथि से लेकर साझेदार की मृत्यु तक विक्रय हुआ है एक लाख। तो यहाँ हम गणना करें तो हमारे पास वर्तमान वर्ष में साझेदार की मृत्यु के समय तक, उस अंतराल तक हमारा लाभ है तीस हज़ार, लेकिन ये तो फर्म का लाभ निकला। अब इसे तीन माह में परिवर्तित नहीं करेंगे क्योंकि ये तो तीन माह की, तीन माह का विक्रय था। अगर ये तीन माह का ही विक्रय है, तीन माह के विक्रय के आधार पर हमारे पास तीन माह का जो लाभ की गणना आई वो तीस हज़ार हुई। अब इस तीस हज़ार में मृतक साझेदार का हिस्सा निकाल देंगे।
बी का हिस्सा हो जाएगा तीस हज़ार गुणा में दो बटा छः और ये आ जाएगा दस हज़ार। यानी बी को वर्तमान वर्ष में जब उसकी मृत्यु हुई है उसके खाते में हम हस्तांतरित करेंगे दस हज़ार, तो यहाँ पर अब सात हज़ार पाँच सौ की जगह हम हस्तांतरित करेंगे दस हज़ार। हमारी प्रविष्टि वही बनेगी, लाभ व हानि उचंती खाता नाम दस हज़ार से और बी के पूंजी खाते से दस हज़ार। अब ऐसा भी हो सकता है कि पिछले वर्ष लाभ ना हुआ हो, हानि हुई हो, तो अनुमानित है, मान लेते हैं हानि हम नब्बे हज़ार की मान लेते हैं या हम इसको साठ हज़ार मान लेते हैं अपने प्रश्न को और सही करने के लिए। मान लेते हैं पिछले वर्ष हानि हुई है तो अनुमानित होगा, क्योंकि हम पिछले वर्ष के लाभ के आधार पर वर्तमान वर्ष के लाभ का मूल्यांकन कर रहे हैं। अगर पिछले वर्ष हानि हुई है तो वर्तमान वर्ष में भी हानि होगी और बी हानि का भाग निकालेंगे बी का। तो उस केस में यहाँ साठ हज़ार की जगह हानि के केस में यहाँ साठ हज़ार, साठ हज़ार गुणा में, अब वो हानि पूरे साल की मान रहे हैं, हम तीन बटा बारह कर दें पंद्रह हज़ार, यहाँ पर बी का भाग निकाल दें, पंद्रह हज़ार में बी का भाग दो बटा छः यानी पाँच हज़ार। तो अब बी जो है हानि भी उठाएगा और हानि के केस में ये जो प्रविष्टि है ये उल्टी हो जाएगी। क्या हो जाएगा? बी के पूंजी खाते से हमें लेना होगा। बी के पूंजी खाता नाम पाँच हज़ार से और लाभ व हानि उचंती खाता पाँच हज़ार से। लाभ के केस में आपका लाभ व हानि उचंती खाता नाम होगा और अगर ये नाम होगा तो ये तुलन पत्रिका में तो ये तुलन पत्रिका में संपत्ति पक्ष की ओर दिखाया जाएगा। और अगर लाभ या हानि उचंती खाता यानी हानि हो रही है तो हानि के केस में ये लाभ व उचंती खाता दायित्व पक्ष की ओर दिखाया जाएगा।
जिस तरह से हमने सेवानिवृत्त साझेदार का पूंजी खाता बनाया था, वैसे ही हम मृतक साझेदार का पूंजी खाता बनाएँगे। उसके नाम पक्ष में हम लिखेंगे चालू खाते का नाम पर, नाम शेष ख्याति जो वर्तमान आपके तुलन पत्रिका में दी गई थी उसका अपलेखन किया गया तो अपलिखित ख्याति का भाग, या कोई आपके निर्धारित हानि हुई है, संचित खाता नहीं है आपके पास, संचित कोष नहीं है, लेकिन आपके पास लाभ व हानि खाते का नाम शेष है, ये हानि है, इसकी कटौती करेंगे हम मृतक साझेदार के पूंजी से। अगर उसने कोई राशि आहरित की है हम उसका कटौती करेंगे, उस पर ब्याज की कटौती करेंगे। और अगर अभी हमने सीखा कि लाभ या हानि उचंती खाता में हानि हुई है तो उसकी कटौती करेंगे। इसी तरह से जमा पक्ष में जो मृतक साझेदार है उसका पूंजी खाते का शेष, अगर चालू खाता है तो चालू खाते का जमा शेष, ख्याति का भाग, अगर कोई संचित लाभ है उसमें भाग, पुनर्मूल्यांकन में भाग, अगर लाभ या हानि उचंती खाता आपने लाभ लाभ के केस में बनाया है तो उसको हम देंगे। और अगर वर्ष के मध्य में उसकी मृत्यु होती है तो उस पर पूंजी पर ब्याज या वेतन या कमीशन जैसा कि साझेदारी विलेख में लिखा होगा उसके अनुसार देंगे। ये सब करने के बाद जो शेष निकलेगा उसे हम उसके उत्तराधिकारी खाते में हस्तांतरित कर देंगे और फिर हम बनाएंगे उत्तराधिकारी का ऋण खाता। उत्तराधिकारी के ऋण खाते में या तो हम उसे तुरंत भुगतान कर रहे हैं या हम उसे किश्तों में भुगतान कर रहे हैं। अगर हम तुरंत भुगतान कर रहे हैं तो नाम पक्ष में लिख देंगे बैंक या रोकड़ खाता और तुरंत भुगतान खाता खत्म हो गया। अगर आप उसे किश्तों में भुगतान कर रहे हैं तो और विभिन्न अंतरालों में कर रहे हैं, उस परिस्थिति में पहले ब्याज की गणना की जाएगी और जैसे जैसे आप अंतराल में उसका भुगतान करेंगे तो बैंक नाम पक्ष में होगा और शेष राशि अगले वर्ष या अगले अंतराल में ले जाई जाएगी। और फिर इसी तरीके से दूसरे वर्ष में ब्याज की गणना करें, भुगतान करें, शेष राशि आगे ले जाएं, इस तरह से ये ऋण खाता भी इसी तरह से बनाया जाएगा जब तक कि अंतिम किश्त की भुगतान नहीं हो जाता। और अंतिम किश्त के भुगतान होने से पहले इस राशि को हम तुलन पत्रिका में दायित्व पक्ष की ओर दिखाएंगे। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको साझेदारी की मृत्यु के संदर्भ में किया गया लेखांकन व्यवहार समझ आया होगा। इस पर आधारित प्रश्नों का अभ्यास करें। धन्यवाद।